हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Pankaj Panjwani एंड आज हम पाइथन का एक प्रोग्राम बनाएंगे जिसमें हम चेक करेंगे कि जो दो स्ट्रिंग्स हैं वो ANAGRAM है या नहीं है। अब ANAGRAM का मतलब क्या होता है? ऐसी दो स्ट्रिंग जिसमें जो कैरेक्टर्स हैं वो सेम है बट उनका सीक्वेंस अलग हो सकता है। ठीक है, कैरेक्टर्स सेम है बट सीक्वेंस अलग हो सकता है, सेम भी हो सकता है, डिफरेंट भी हो सकता है। ठीक है, जैसे मैंने लिखा, जैसे सपोज मेरे पास एक स्ट्रिंग है एंड इसमें मैंने लिख दिया ए बी सी डी। ठीक है, एक स्ट्रिंग वेरिएबल बना दिया, इसमें मैंने ए बी सी डी रख दिया एंड दूसरा स्ट्रिंग वेरिएबल बना दिया, इसमें मैंने रखा डी बी सी ए, ऐसा कुछ रख दिया। ठीक है, अब दोनों स्ट्रिंग्स में आप देखो नंबर ऑफ कैरेक्टर्स क्या हैं, इक्वल हैं एंड दोनों में सेम कैरेक्टर्स हैं। पहले वाले में ए दिया है, दूसरे वाले में भी ए है, पहले वाले में बी है, दूसरे वाले में बी है, मतलब पहले वाले में ए बी सी डी का यूज़ किया है, दूसरे में भी ए बी सी डी का यूज़ किया है एंड सबका सिंगल सिंगल टाइम यूज़ किया है। ओके, तो ANAGRAM स्ट्रिंग वो होती है जिसमें कैरेक्टर्स क्या होते हैं, सेम होते हैं। स्ट्रिंग वन के अंदर भी कैरेक्टर सेम है, स्ट्रिंग टू के अंदर भी सेम है, सीक्वेंस अलग हो सकता है, नहीं भी होगा तो भी उसको उसका भी आउटपुट ANAGRAM आएगा। ठीक है, एंड एक होता है, आप देखते हो सीक्वेंस अगर उल्टा हो, जैसे सपोज यहाँ पे मैंने लिखा रडार, मतलब कहीं से भी रीड करो, लेफ्ट लेफ्ट से रीड करो या राइट से रीड करो, तो दोनों में अगर एक ही वर्ड आपको मिलता है, जैसे रडार को आप राइट से रीड करोगे या लेफ्ट से रीड करोगे तो आपको आउटपुट में रडार ही मिलेगा, तो उसको हम पैलिंड्रोम बोलते हैं। ठीक है, बट यहाँ पे ANAGRAM की बात हो रही है। ANAGRAM में ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आगे से रीड करो पीछे से रीड करो। ठीक है, ANAGRAM में दो स्ट्रिंग्स की बात हो रही है, दो अलग अलग स्ट्रिंग हैं एंड उस उनमें जो नंबर ऑफ़ कैरेक्टर्स हैं और जो कैरेक्टर्स हैं वो सेम होंगे। ठीक है, बट उनका सीक्वेंस अलग हो सकता है। ठीक है, तो मैं वापस यहाँ पे ले लेता हूँ, सपोज़ मैंने लिखा यहाँ पे ए एंड सी, फिर मैंने लिखा डी एंड बी। ठीक है, कैपिटल भी हो सकता है, स्मॉल भी हो सकता है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ मैंने लिखा डी बी एंड बचा क्या, सी ए। ठीक है, इस तरीके से लिखा। अब देखो पहले वाले स्ट्रिंग में भी क्या है, ए बी सी डी, दूसरे में भी ए बी सी डी दिया हुआ है।
A B C D, but sequence अलग है। तो अब हमें आइडेंटिफाई करना है प्रोग्राम की मदद से कि ये दोनों स्ट्रिंग आपस में ANAGRAM है या नहीं है। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना है, इसकी लेंथ को देखना है। इन दोनों की लेंथ इक्वल होना चाहिए। जैसे पहले वाले में भी चार कैरेक्टर हैं, दूसरे वाले में भी चार कैरेक्टर हैं, तो हम आगे चेक करेंगे। अब पहले वाले में अगर पांच कैरेक्टर हैं, सपोज एक और कैरेक्टर डाल दिया, तब तो यहीं पे पता चल जाएगा कि ANAGRAM नहीं है, ठीक है। तो नंबर ऑफ़ कैरेक्टर्स इक्वल होने चाहिए। तो सबसे पहले तो हम यही चेक करेंगे। तो हमने कैसे चेक करोगे, आप इफ़ की कंडीशन लगाओगे, तो आपने लेंथ चेक करना है। तो मैंने देखा अगर एस टी आर वन की जो लेंथ है अगर वो not equal है किसके, एस टी आर टू के, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लेंथ फाइंड कर लिया, लेंथ फंक्शन का यूज़ करके। हमने देखा पहले वाले स्ट्रिंग का लेंथ क्या है, फोर है, क्या वो इक्वल नहीं है दूसरे वाले स्ट्रिंग के लेंथ के, तो four not equal to four, ये कंडीशन तो गलत हो जाएगी इस वाले केस में, ठीक है। तो ये कुछ भी स्ट्रिंग्स हो सकती हैं, हम यूज़र से भी ले सकते हैं। तो अब सबसे पहले हमें यही चेक करना है कि जो लेंथ है अगर वो not equal to, एक दूसरे की जो लेंथ है वो आपस में not equal है, तो हमें सीधे प्रिंट करना है कि ANAGRAM नहीं है। तो हमने यहाँ पे प्रिंट कर दिया both the strings are not anagram, both the strings are not anagram, ठीक है। तो आपको यहीं पे पता चल गया कि दोनों जो स्ट्रिंग है वो ANAGRAM नहीं है। और इसको हम करके देख लेते हैं। सपोज़ मैंने यहाँ पे कुछ दूसरे दो कैरेक्टर डाल दिए, एक भी कैरेक्टर अगर एक्स्ट्रा हो गया, लेंथ दोनों की चेंज हो जाएगी। पहले वाले की लेंथ कितनी है, सिक्स है, दूसरे वाले की लेंथ फोर है। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर आएगा, यहाँ पे कॉलन सिंबल नहीं लगाया मैंने, ओके, तो ये आ गया both the strings are not anagram, मतलब ये कंडीशन अभी सही हो रही है, ठीक है। अगर मैं इसको हटा दूँ तो अब दोनों में फोर कैरेक्टर्स हैं, तो ये इफ़ वाला कंडीशन गलत हो जाएगा, तो इसके बाहर जाएगा, बाहर तो अभी कुछ किया नहीं है, तो आउटपुट में कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन हमें तो कुछ करना है, आगे हमें और चेक करना है, ठीक है। अभी हमने लेंथ को चेक कर लिया, अब हमें क्या चेक करना है, अब हमें दोनों की दोनों के अंदर जो कैरेक्टर्स हैं वो चेक करने हैं, क्या वो मैच हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। तो एक एल्स पार्ट बना देते हैं, एंड एल्स पार्ट में सबसे पहले मैं क्या करूँगा, अब मैंने कहा इसमें कैपिटल लेटर स्मॉल लेटर से मुझे कोई दिक्कत नहीं है, तो आप क्या करो, अब स्मॉल लेटर कैपिटल लेटर को सबको चेक करना पड़े, इससे अच्छा क्या करो कि सारे जो लेटर हैं उसको कन्वर्ट कर लो, या तो अपर केस में या लोअर केस में। तो इसमें जो नंबर ऑफ़ कंपैरिजन है फिर हमें कम करने पड़ेंगे, है ना, हमारा जो स्पीड है वो इम्प्रूव होगा क्योंकि कंपैरिजन कम करने पड़ेंगे।
तो मैं क्या करता हूँ, एस टी आर वन में जो स्ट्रिंग है उसको कन्वर्ट कर देता हूँ लोअर या अपर में। अपर में भी करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लोअर में भी करोगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। तो लोअर फंक्शन हमें दिया हुआ है, तो यहाँ पे मैंने S T R one dot lower लिखा, तो ये जो है कन्वर्ट कर देगा इसको लोअर केस में। ठीक है, आपने लिखा S T R one dot lower, तो ये लोअर केस में कन्वर्ट होके एस टी आर वन के अंदर आ जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे मैंने फिर से इसको कॉपी कर लिया एंड अब एस टी आर टू को भी मैंने लोअर केस में कन्वर्ट कर लिया। ठीक है, तो जि, जितने भी लेटर हो, अब अपर केस भी हो सकते हैं, लोअर केस भी हो सकते हैं, तो सबको किसी सेम में कन्वर्ट कर लो, या तो अपर केस में या तो लोअर केस में। तो दोनों को लोअर केस में कन्वर्ट कर लिया। उसके बाद अब हमें करना है शॉर्टिंग। तो अब अगर हम इसको शॉर्टिंग कर दें, जैसे इसको हम शॉर्टिंग कर देंगे, मतलब अगर मैं इसको अरेंज कर दूं छोटे से बड़े के फॉर्म में, तो इस इसमें मुझे क्या मिलेगा, ए बी सी डी ऐसा मिल जाएगा। लोअर केस में ऑलरेडी कन्वर्ट कर ही दिया है। इसमें भी अगर मैं शॉर्टिंग कर दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, ए बी सी डी मिल जाएगा। ठीक है, तो फिर हमें कंपैरिजन करने में ईजी रहेगा कि ये दोनों बराबर हैं या नहीं है। ठीक है, तो अब हमें करना है इसका शॉर्टिंग। तो उसके लिए हमारे पास एक फंक्शन ऑलरेडी अवेलेबल होता है पाइथन में शॉर्टेड नाम का, तो उसको हम यूज़ कर लेंगे। लेकिन शॉर्टेड फंक्शन से जब शॉर्टिंग करते हैं तो हमें लिस्ट रिटर्न करता है वो। ठीक है, अब एल्स पार्ट में हमने पहले तो इसको लोअर केस में कन्वर्ट कर दिया। आपको मैं प्रिंट करके भी दिखा देता हूँ दोनों को कि ये लोअर केस में कन्वर्ट हो चुके हैं। आप यहाँ देखो, कन्वर्ट करके मैंने उसी में असाइन कर दिया। मैं चाहता तो दूसरे वेरिएबल्स में भी डाल सकता था, बट मैंने कन्वर्ट करके उन्हीं नाम के वेरिएबल्स में डाल दिया है। अब अगर मैं प्रिंट करवाऊँ एस टी आर वन को और एस टी आर टू को, तो दोनों को मैंने प्रिंट करवा दिया। एंड यहाँ पे आप देखो ये इस तरीके से आपको आउटपुट मिल रहा है, A C D B D B C A. अब ये लोअर केस में कन्वर्ट हो चुके हैं, बट अभी इनको अभी शॉर्ट हमने नहीं किया है। तो मैं बात कर रहा था अब हमें इसमें शॉर्टिंग परफॉर्म करना है, तो उसके लिए हम यूज़ कर लेंगे शॉर्टेड फंक्शन को। तो मैंने शॉर्टेड फंक्शन का यूज़ करके एस टी आर वन को शॉर्ट करवा दिया। ठीक है, मतलब ये असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर देगा लेटर्स को, स्ट्रिंग के जो लेटर्स हैं, एंड अरेंज करने के बाद उसको मैंने एस टी आर वन के अंदर डाल दिया। एंड फिर सिमिलरली हमने एस टी आर टू के अंदर डाल दिया, किसको, एस टी आर टू को शॉर्ट करके।
ठीक है, तो एस टी आर टू से हमने शॉर्ट कर दिया स्ट्रिंग, शॉर्टेड फंक्शन का यूज़ करके दोनों स्ट्रिंग को असेंडिंग ऑर्डर में शॉर्ट करके वेरिएबल्स में असाइन कर दिया एस टी आर वन में और एस टी आर टू में। ठीक है, मैं सेम वेरिएबल्स में असाइन कर रहा हूँ, आप चाहो तो डिफरेंट वेरिएबल्स भी यूज़ कर सकते हो। ठीक है, बट अगर मैं यहाँ पे अब इन दोनों को प्रिंट करता हूँ, प्रिंट करने की ज़रूरत नहीं, मैं आपको समझाने के लिए प्रिंट कर रहा हूँ, S T R one and S T R two. तो अब आप देखोगे ये शॉर्ट तो हो चुके हैं, बट जो शॉर्टेड फंक्शन होता है वो हमें क्या रिटर्न करता है, लिस्ट रिटर्न करता है। आप देखो ये दोनों शॉर्ट हो चुके हैं, A B C D A B C D. अब यहाँ पे लिस्ट रिटर्न हो गया। अभी भी आप लिस्ट को भी लिस्ट किससे कंपेयर कर सकते हो। ठीक है, तो अभी भी अगर आप कंपेयर करोगे तो आपका रिजल्ट मिल जाएगा। ठीक है, इनका जैसे अगर मैं ये आपका दिख रहा होगा आपको आउटपुट में, ये दोनों क्या है, लिस्ट हैं। पहले जो था हमारे पास स्ट्रिंग थी। अगर मैं आपको इन दोनों का टाइप दिखाऊं, print type of S T R one, similarly आपने प्रिंट किया type of S T R two. ठीक है, तो दोनों का टाइप अभी हमें क्या मिलेगा, लिस्ट मिलेगा। ठीक है, ये दोनों क्या है, अब लिस्ट बन चुके हैं, पहले ये स्ट्रिंग थे। तो शॉर्टेड फंक्शन से ये असेंडिंग ऑर्डर में शॉर्ट हो गए। आप देख सकते हो यहाँ पे A B C D A B C D दिखा रहा है एंड इसका जो टाइप है वो कन्वर्ट हो चुका है, ये लिस्ट के फॉर्म में आ चुके हैं। ठीक है, तो लिस्ट के फॉर्म में आ गए हैं तो लिस्ट को भी लिस्ट से हम कंपेयर कर सकते हैं। कैसे कंपेयर करोगे, आप if statement लगा दो फिर से, एंड if के अंदर आपने देखा क्या एस टी आर वन बराबर है एस टी आर टू के। ठीक है, अगर बराबर होगा तो हम प्रिंट करवा देंगे कि दोनों जो स्ट्रिंग है वो ANAGRAM है। ठीक है, क्योंकि दोनों में जो कैरेक्टर्स हैं वो सेम हैं। ठीक है, अगर सेम होंगे दोनों में कैरेक्टर, पहले वाले में भी ए बी सी डी है और दूसरे वाले में भी ए बी सी डी है, दोनों में अगर सेम कैरेक्टर्स हैं तो हमने यहाँ पे लिखा both the strings are same, both the strings are anagram. ठीक है, एंड अगर ऐसा नहीं है, जैसे ऊपर वाले में है ए बी एक्स वाई और नीचे वाले में है ए बी सी डी, तो वो ये वाली इफ़ वाली कंडीशन गलत हो जाएगी। उस केस में हमारा कंट्रोल जाएगा एल्स में, एंड एल्स पार्ट में हम प्रिंट करवा देंगे कि जो दोनों स्ट्रिंग है वो ANAGRAM नहीं है। ठीक है, both the strings are not anagram, both the strings are not anagram. ठीक है, तो इसको कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या आ गया, दोनों स्ट्रिंग क्या है, ANAGRAM है, क्योंकि दोनों में जो कैरेक्टर्स हैं वो सेम है। जैसे इसमें मैं यहाँ पे एक्स रख देता हूँ तो both the strings are not anagram. तो आप चाहो तो ऐसा भी कर सकते हो, यहाँ पे आपको लिस्ट मिला, लिस्ट को कंपेयर कर लिया, बट अगर चाहते हो आप कि ये स्ट्रिंग ही रहे तो आप इसको क्या कर सकते हो, आपको पता होगा कि अगर मुझे लिस्ट से कन्वर्ट करना है वापस स्ट्रिंग में तो मैं क्या यूज़ कर सकता हूँ, जॉइन को यूज़ कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, जॉइन का यूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने जॉइन फंक्शन का यूज़ कर लिया, डॉट जॉइन, एंड इस पूरे को मैंने डाल दिया जॉइन के अंदर। ठीक है, तो शॉर्ट होने के बाद जो मुझे लिस्ट मिलेगी वो सारे लिस्ट के जो एलिमेंट है मुझे आपस में जॉइन करके एक स्ट्रिंग जनरेट करना है। एंड यहाँ पे एक सेपरेटर बता दिया, तो सेपरेटर मुझे कुछ भी नहीं चाहिए तो मैंने यहाँ पे एक ब्लैंक दे दिया यहाँ पे। ठीक है, सिमिलरली यही तरीका मैं दूसरे में भी करूँगा। ठीक है, तो ये जॉइन से क्या हो गया, जो लिस्ट मेरे पास आ गया था, लिस्ट के अंदर जितने भी कैरेक्टर्स थे वो आपस में जॉइन हो गए एंड उनके बीच में कोई सेपरेटर एक्स्ट्रा नहीं आया, मतलब कोई स्पेस वगैरह हमने कुछ नहीं दिया। ठीक है, तो ये A B C D A B C D इस तरीके से हमारे पास आ गया। यहाँ पे वापस मैं इसको सही कर देता हूँ, एक्स की जगह आ, क्या था ऑलरेडी, ए बी था यहाँ पे। ठीक है, तो आप देखो ये पहले लिस्ट के फॉर्म में आ रहा था, अभी स्ट्रिंग के फॉर्म में आ गया A B C D A B C D. And इन दोनों का क्लास भी क्या दिखा रहा है, एस टी आर दिखा रहा है, एंड यहाँ बता रहा है both the strings are anagram. ठीक है, एंड अगर मैं यहाँ पे कुछ दूसरा लिखता हूँ, सपोज मैंने एस लिख दिया तो आ गया both the strings are not anagram. तो फ्रेंड्स आपको क्लियर हो गया होगा। एक बार मैं फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ। ANAGRAM का मतलब होता है नंबर ऑफ कैरेक्टर्स इक्वल होने चाहिए, कैपिटल स्मॉल से कोई दिक्कत नहीं है, एंड सीक्वेंस अलग अलग हो सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको लेंथ चेक करना, अगर लेंथ ही इक्वल नहीं है तो डायरेक्ट आप आगे चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है, डायरेक्ट आप बोलोगे दोनों स्ट्रिंग्स आपकी ANAGRAM नहीं है। और अगर लेंथ इक्वल है तो आप जाओगे एल्स पार्ट में एंड आप उसको अपर केस में या लोअर केस में कन्वर्ट कर लोगे तो आपके नंबर ऑफ कंपैरिजन आपको कम करने पड़ेंगे। जैसे मैं अपर में करूँगा तब भी कोई दिक्कत नहीं है, तब भी काम करेगा। ठीक है, तो अब आप देखो यहाँ पे ये अपर केस में आ रहा है। ठीक है, एंड ये ANAGRAM नहीं है क्योंकि हमने चेंज कर दिया था। पहले स्ट्रिंग में क्या है, ए सी डी एस है, दूसरे में ए बी सी डी है। ओके, तो अपर में भी कर सकते हो, लोअर में भी कर सकते हो, तो कन्वर्ट करके उसी में डाल दिया।
फिर यहाँ पे हमने उसको शॉर्ट कर दिया ताकि वो सीक्वेंशियली छोटे से बड़े के फॉर्म में, असेंडिंग फॉर्म में अरेंज हो जाए। एंड वापस यहाँ पे जो लिस्ट आया था शॉर्टेड के थ्रू उसको हमने जॉइन के थ्रू स्ट्रिंग में बना दिया। एंड फिर उन दोनों स्ट्रिंग को आपस में कंपेयर करना हमारे लिए ईजी रहेगा क्योंकि अब वो एक सीक्वेंस में आ चुके हैं। एंड अगर वो दोनों इक्वल होंगे तो हम बता देंगे कि स्ट्रिंग्स जो हैं ANAGRAM है, अदरवाइज not ANAGRAM है। Thanks for watching.